नमस्कार, Devbhoomi IAS academy के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज का मेरा विशेष टॉपिक है भारत के करंट अफेयर में इंडियन करंट अफेयर October 2024 का current updates. Monthly current updates इसकी इसकी सीरीज में आज से जनवरी से लेकर सितंबर तक के कंप्लीट वीडियो हमने रखे हुए थे और ये है October 2024 का मंथली इंडियन करंट अपडेट्स। इससे पहले का वीडियो हमारे पास था October 2024 उत्तराखंड करंट अफेयर, उसी सीरीज में अब ये है नेशनल। चलिए शुरुआत कर देता हूं। पहला क्वेश्चन इसमें है, सत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह में दादा साहब फाल्के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर है मिथुन चक्रवर्ती। मिथुन चक्रवर्ती को इस बार दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिला था। यह सत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह, ठीक है। इसके अंतर्गत और क्या क्वेश्चन है, कौन से नंबर का ये अवार्ड था, वो सब यहाँ पर डिटेल होगा। ये है इसकी शुरुआत कब हुई थी और सबसे पहले किसे दिया गया था, किस उद्देश्य से दिया जाता है। इसकी शुरुआत हुई है 1969 में भारत सरकार ने द्वारा दी जाती है और फिल्म के क्षेत्र में सबसे बड़ा पुरस्कार इसे माना जाता है। उद्देश्य फिल्मों में आजीवन योगदान के लिए, यानी फिल्म उद्योग के क्षेत्र में किए गए महत्वपूर्ण योगदान के लिए, आजीवन योगदान के लिए। और पहला अवार्ड किसको दिया गया था, तो देविका रानी राव को 1969 में ही इसे दिया गया था। और पिछली बार यानी तिरपनवां अवार्ड वहीदा रहमान को मिला था 2023 का, और इस बार का जो अवार्ड है वो चौवनवां है और मिथुन चक्रवर्ती को मिला है। और इसके अलावा उन्हें पद्म भूषण सम्मान भी दिया गया है। तो पद्म भूषण सम्मान और दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित। तो ये था पहला क्वेश्चन आपका। अब इसी सीरीज में आगे बढ़ जाते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है इसमें, 2024 में आईफा अवार्ड समारोह, आईफा अवार्ड समारोह में किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है? तो इसका आंसर है एनिमल, ठीक है। तो बेस्ट एक्टर शाहरुख खान जी और जवान मूवी के लिए, और बेस्ट एक्ट्रेस रानी मुखर्जी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है, टू द पॉइंट लिखा है हमने इस बार, बहुत डिटेल की जरूरत नहीं थी क्योंकि इंडियन नेशनल करंट अफेयर में बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म हैं, बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, कहीं कहीं भी आप इसको डिटेल कर सकते हैं, लेकिन मेनली कि 25-30 क्वेश्चन इस महीने के जो खास होते हैं उसको कवर करना था हमारा लक्ष्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर फंसे अंतरिक्ष यात्रियों को वापस लाने के लिए नासा और स्पेस एक्स ने कौन सा मिशन लॉन्च किया है? भारत की जो अंतरिक्ष यात्री हैं सुनीता विलियम्स और उनके कई साथी इस बार स्पेस मिशन के दौरान फंस गए थे, और उसी के लिए ये जो स्पेस एक्स नासा द्वारा, नासा और स्पेस एक्स ने जो मिशन शुरू किया उसका नाम है क्रू नाइन, ठीक है। तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये आपके लिए हो सकता है, अंतरिक्ष स्टेशन एनएसएस। नेक्स्ट आ रहा है, सितंबर 2024 में तूफान हेलेन से कौन सा देश प्रभावित हुआ है? तो इसका आंसर है अमेरिका। अमेरिका इससे सबसे ज्यादा प्रभावित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में काजिंद चौबीस ट्वेंटी फोर नामक संयुक्त सैन्य अभ्यास किन देशों के द्वारा किया जा रहा है? तो इसका आंसर होगा भारत और कजाकिस्तान। ठीक है, मध्य एशियाई देश है कजाकिस्तान। और इसकी शुरुआत अगर देखी जाए तो बहुत पहले हुई थी हमारे वहाँ, और इस बार इसका आठवां संस्करण हुआ था। 2016 में इसकी वास्तविक शुरुआत हुई थी भारत और कजाकिस्तान के मध्य, और आठवां संस्करण 2024 में इसका आयोजन चमोली औली में इसका आयोजन हुआ है अभी, चमोली के औली में। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा हाल ही में बिटकिन औद्योगिक क्षेत्र देश को समर्पित किया है, किस राज्य में है? तो इसका आंसर होगा महाराष्ट्र। ठीक है, महत्वपूर्ण इंडस्ट्रियल एरिया है अभी जो राष्ट्र को समर्पित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने धरती आबा जनजाति ग्राम उत्कर्ष अभियान की शुरुआत कहां से की है? जनजातियों के कल्याण के लिए हजारीबाग झारखंड से। उद्देश्य क्या है? भारत के आदिवासी क्षेत्रों का विकास करना। ठीक है, चलिए next question, ICC women T twenty world cup 2024 का आयोजन किस देश में किया गया है? तो इसका आंसर है संयुक्त अरब अमीरात, यूएई, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमीरात। और ये सातवां संस्करण है, 3 से 20 अक्टूबर 2024 के मध्य से आयोजित किया गया था। ठीक है, और आईसीसी वुमेन जो टूर्नामेंट है इसकी शुरुआत 2009 से हुई थी और पहला विजेता यानी 2009 में इसका विजेता इंग्लैंड ही था, इंग्लैंड में ही खेला गया था और इंग्लैंड ने इसका पहला विजेता था। और पिछली बार यानी 2023 में इसकी विजेता था ऑस्ट्रेलिया टीम, दक्षिण अफ्रीका को हराया था उसने, या दक्षिण अफ्रीका में ही खेला गया था ये। और 2024 की विजेता है न्यूजीलैंड इस बार। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके लिए होगा खेल से कि 2024 की जो विजेता टीम है न्यूजीलैंड, उसने दक्षिण अफ्रीका को हराया। ठीक है, तो ये था ICC women T twenty world cup 2024। ठीक है, और इसका संस्करण था सातवां, जो अभी हाल ही में 3 से 20 अक्टूबर 2024 के मध्य हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वर्ल्ड ग्रीन इकोनॉमी समिट 2024 का आयोजन किस देश में किया गया है? ग्रीन इकोनॉमी को सपोर्ट करने के लिए, प्रमोट करने के लिए इसका हुआ है अभी सम्मेलन संयुक्त अरब अमीरात यूएई में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 3 अक्टूबर 2024 को प्रधानमंत्री इंटर्नशिप योजना 2024 शुरू की गई है। प्रधानमंत्री इंटर्नशिप योजना 2024 के तहत हर माह कितना स्टाइपेंड दिया जाएगा? तो इसका आंसर है, मतलब कितना पैसा खर्च किया जाएगा, तो 5000 रुपये। ठीक है, तो ये है इसका महत्वपूर्ण प्रश्न। उद्देश्य क्या है? पूरे भारत में टॉप 500 कंपनियों में 21 से 24 वर्षीय युवाओं को, 1 करोड़ युवाओं को इंटर्नशिप के माध्यम से ट्रेनिंग देकर सशक्त बनाना है। मतलब युवा सशक्तिकरण योजना है ये, नए बजट में भी इसका प्रावधान था। तो लगभग पूरे भारत में टॉप 500 कंपनीज में से 21 से 24 वर्षीय जो युवा है उन्हें 1 करोड़ युवाओं को इंटर्नशिप देकर उन्हें ट्रेनिंग उपलब्ध कराना है, रोजगार से जोड़ना है। चलिए, अच्छा सा प्रश्न था, शस्त्र रामानुजम पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर का था और इसमें जो बड़े नाम है उसमें बिल सविन, यूविंग तंग, रोसिंग झंग और लास्ट नाम है अलेक्जेंडर डन, ये है अमेरिका की। ठीक है, ये नया पुरस्कार दिया गया और इस एग्जाम, इस पुरस्कार की शुरुआत 2004 में हुई थी और भारतीय गणितज्ञ रामानुजम के नाम पर यह पुरस्कार दिया जाता है। वैसे ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर का पुरस्कार माना जाता है। चलिए नेक्स्ट, महात्मा गांधी की 155वीं जयंती पर किस राज्य ने देश के पहले बापू टावर का उद्घाटन किया? तो इसका आंसर होगा बिहार। बिहार में देश का पहला बापू टावर स्टेब्लिश या स्थापित किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2024 में नो, शांति का नोबेल पुरस्कार किस संस्था ने जीता है या किसे सम्मानित किया गया है? नोबेल पुरस्कारों की एक लिस्ट मैंने आपको कंप्लीट कर दी थी, यानी 2023 और 24 के नोबेल पुरस्कार किसको किस फील्ड में मिला, कहाँ मिला, और सब कुछ वो एक अलग से वीडियो आपके पास था। और यहाँ पर इस बार आंसर, इसका आंसर है निहोन हिंडाक्यो संगठन, ये जापान का एक संगठन है, ठीक है। और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान जो जापान के नागासाकी और हिरोशिमा में परमाणु बम विस्फोट हुए, उसके बाद उसके दुष्परिणाम जो जापान में देखे गए हैं और उसी दुष्परिणामों को समझते हुए जापानी संगठन निहोन हिंडाक्यो संगठन, इसने 2024 का शांति का नोबेल पुरस्कार दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2024 में भारत की रैंक पूछ रहा है, ठीक है, जीएचआई 105वीं रैंक है भारत, 105। डायरेक्ट क्वेश्चन है इंडेक्स वाला। अच्छा, 2023 में भारत की रैंक 111 थी, 111 थी, इस बार 105 है। और 2024 में अंतिम स्थान सोमालिया का है, सोमालिया अफ्रीकी देश है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत 700 अरब अमेरिकी डॉलर के विदेशी भंडार को पार करने वाली दुनिया की कौन सी अर्थव्यवस्था बन गया है? तो इसका आंसर है चौथी अर्थव्यवस्था बन चुका है भारत, ठीक है। अच्छा सा प्रश्न था। ईरानी ट्रॉफी 2024 का खिताब किसने जीता है? और इसका आंसर है मुंबई। मुंबई ने जीता है ईरानी ट्रॉफी 2024 का खिताब। मुंबई ने सेज और विजेता उपविजेता टीम कौन रही है? तो सेज भारत। तो सेज भारत को हराया है और मुंबई जीता है ईरानी ट्रॉफी 2024। डायरेक्ट क्वेश्चन है, मैंने कहा था कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन कैस सैयद किस अफ्रीकी देश के राष्ट्रपति चुने गए अभी हाल ही में? तो इसका आंसर है ट्यूनिशिया। ट्यूनिशिया अफ्रीका के नॉर्थ की तरफ भूमध्य सागर से लगा देश है और उसके नए राष्ट्रपति बने हैं कैस सैयद। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव 2024, और बहुत लंबे समय बाद जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव हुआ और जब से 370 धारा हटी और अनुच्छेद 35 से हटा, उसके बाद यहाँ पर चुनाव जो करवाया है उसमें सर्वाधिक सीट जीते J N K, Jammu Kashmir national conference ने, और कुल 90 सीटों में से 42 सीटें जे एन के पार्टी को प्राप्त हुई हैं और नए मुख्यमंत्री बने श्री उमर अब्दुल्ला, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हरियाणा विधानसभा चुनाव, इसी दौरान हरियाणा में भी जो विधानसभा हुआ था वहां पे भी 90 सीटों में चुनाव हुआ था, वहां 48 सीटें बीजेपी पार्टी को जीती और बीजेपी के नए मुख्यमंत्री बने नायब सिंह सैनी, ठीक है। चलिए जनरल क्वेश्चन है, अब आगे की तरफ जा रहे हैं हम। चौवालीसवां और पैंतालीसवां आसियान सम्मेलन 2024, आसियान यानी A A S E A N, जिसे हम कहते हैं एशियान भी कह सकते हैं, association of South East Asian Nations, 1967 में इसकी स्थापना हुई थी। आ, इंडोनेशिया का आयोजन किस देश में किया गया है? तो इसका इस बार आयोजन हुआ है लाओस, दक्षिण पूर्व एशिया का देश है। अच्छा, खास क्या है इसमें? चौवालीसवां और बयालीसवां और तैंतालीसवां आसियान सम्मेलन 2023 में जकार्ता इंडोनेशिया में ही हुआ था। इस बार ये इंडो मतलब इसी दक्षिण पूर्व एशिया के देशों में ही लाओस में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध उद्योगपति श्री रतन टाटा का निधन हो गया, इन्हें किस वर्ष पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया? तो 2008 में उन्हें पद्म विभूषण मिला था। ठीक है, करंट का क्वेश्चन था। चलिए आगे बढ़ते हैं। इन्हें वर्ष 2000 में पद्म भूषण उन्हें 2000 में मिला था। पद्म भूषण अगर पूछेगा 2000 और Padma Vibhushan 2008। Women T twenty cricket में सबसे तेज 2000 रन बनाने वाली सबसे युवा प्लेयर कौन है? तो अभी हाल ही में सुर्खियों में थी, तो शेफाली वर्मा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में मिल्टन तूफान से किस देश को प्रभावित किया? अब मिल्टन तूफान आया है तो इसका आंसर है अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मेथेनॉल सेमिनार 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो इसका आंसर है नई दिल्ली भाई भारत। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न होगा, अंतर्राष्ट्रीय मेथेनॉल सेमिनार 2024, ठीक है, भारत के नई दिल्ली में। आ, नई दिल्ली में अंतर्राष्ट्रीय मेथेनॉल सेमिनार 2024 का आयोजन नीति आयोग द्वारा करवाया गया है। हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा वर्ल्ड टेलीकम्युनिकेशन स्टैंडर्डाइजेशन असेंबली 2024 का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो इसका आंसर है नई दिल्ली। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 15 अक्टूबर को प्रधानमंत्री द्वारा नई दिल्ली में इसका उद्घाटन किया गया था, 15 अक्टूबर 2024 को। निम्न में से किसे मिस इंडिया 2024 का खिताब जीता है? तो इसका आंसर है निकिता पोरवाल। निकिता पोरवाल उज्जैन मध्य प्रदेश की है। और मिस इंडिया अगर 2023 का नंदिनी, नंदिनी गुप्ता ने जीता था। तो यहाँ पर दो नाम एक साथ आए हैं। चलिए आगे बढ़ता हूँ। भारतीय सेना द्वारा लद्दाख में स्थित काकसर ब्रिज का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो हाल ही में ये नाम सुर्खियों में था। कारगिल युद्ध में कैप्टन अमित भारद्वाज सेतु, कैप्टन अमित भारद्वाज सेतु उन्नीस सौ निन्यानवे कारगिल युद्ध में शहीद हो गए थे, उनके नाम से इस ब्रिज का नाम रखा गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, पांचवें राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ राज्य की श्रेणी में किस राज्य को पहला पुरस्कार मिला है? तो इसका आंसर है ओडिशा। ठीक है, ओडिशा पहली बार सुर्खियों में आ रहा है, जो इस टाइप से अवार्ड मिला है, तो अच्छा है प्रश्न। तो पांचवें राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2023, ठीक है, 2024 में भी मिला है। यह पुरस्कार जल संरक्षण के लिए, के लिए भारतीय सरकार के जल मंत्रालय द्वारा दिया जाता है, 2018 से दिया जा रहा है। ठीक है, तो ये अच्छा प्रश्न था एक फिर से। चलिए डायरेक्ट क्वेश्चनों की लिस्ट यहाँ पर जो दिख रही है, सोलहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन किस शहर में किया गया है? तो इसका आंसर है कजान। ये काफी हाईलाइट चल रहा है मामला।
इसका आयोजन कजान में हुआ है। और क्या प्रश्न बने इससे, ये कब हुआ है? 22 से 23 अक्टूबर तक रूस के कजान में इसका आयोजन किया गया है। और 1 जनवरी 2024 को ब्रिक्स में 5 नए सदस्य शामिल हुए हैं। ठीक है, ब्रिक्स आपको पता ही है, ब्रिक्स Brazil, Russia, India, China और साउथ अफ्रीका, ये सब देश हैं इसे मतलब बड़ी विश्व की बड़ी विकासशील अर्थव्यवस्था वाले और विकसित अर्थव्यवस्था वाले देशों का संगठन है, यानी बहुत बड़ी अर्थव्यवस्था वाले देशों का संगठन। इसमें जो पांच नए देश हैं उसमें मिस्र, मिस्र ठीक है, अफ्रीका का बड़ा देशों में है, अफ्रीका का कृषि प्रधान देश, ईरान है, यूएई है, सऊदी अरेबिया और इथोपिया, ये पांच नए देश शामिल हुए थे, पांच। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी के साथ अब ब्रिक्स में देशों की संख्या हो गई है दस, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नौ सैनिक अभ्यास नसीम अल बह भारत और किस देश के मध्य है? तो ओमान। भारत का पड़ोसी देश है ओमान, खाड़ी के देशों में, लेकिन बहुत पहले से ही, लेकिन ये संस्करण जो इस बार हुआ है ये चौदहवां संस्करण होगा, फोर्टीन्थ नंबर का। इसका आयोजन हुआ है तेरह से अठारह अक्टूबर के मध्य ओमान में हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है अब हमारे पास। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में अंबिकापुर हवाई अड्डे का शुभारंभ किया? तो इसका आंसर है छत्तीसगढ़। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अनुसूचित जातियों का उपवर्गीकरण लागू करने वाला देश का पहला राज्य, अच्छा प्रश्न है फिर से, अनुसूचित जातियों का उपवर्गीकरण करने वाला हरियाणा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। भारत के इक्यावनवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये भारत के 51 नंबर हैं सं, संजीव खन्ना। ठीक है, तो संजीव खन्ना की कार्यकाल मई 2024 तक रहेगा अभी। तो ये संजीव या राजीव खन्ना, ये सब देखना पड़ेगा आप। अच्छा चलिए आगे बढ़ता हूँ। पचासवें मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़, इससे पहले पचासवें मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ थे। सिम्बेक्स किन देशों के बीच आयोजित होने वाला एक सैन्य अभ्यास है? तो भारत और सिंगापुर। ठीक है, ये क्वेश्चन आता रहता है। सिम्बेक्स भारत और सिंगापुर के मध्य इस बीच काफी कॉम्प्रोमाइज हुआ है जब प्रधानमंत्री मोदी की वहां पर यात्रा हुई थी। तेईस से पच्चीस अक्टूबर तक विशाखापट्टनम और बंगाल में खाड़ी में इकतीसवां संस्करण आयोजित किया गया था इसका। देसी गाय को राज्य माता घोषित करने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन सा है? तो महाराष्ट्र ने घोषित किया है देसी गाय को राज्य माता घोषित करने वाला राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ल्ड रैंकिंग 2025 में कौन सा स्थान भारतीय संस्थान शीर्ष पर रहा है? मतलब 2025 की जो लिस्ट होगी उसमें इसका आंसर है आईआईएम बंगलुरु। ठीक है, टॉप हंड्रेड बिजनेस संस्थाओं में चार भारतीय संस्थान शामिल है उसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैश्विक नवाचार सूचकांक 2024 में भारत का कौन सा स्थान रहा है? तो 39, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2024, 39 रैंक है भारत। 2023 में भारत का स्थान था 40वां। हाल ही में राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर है विजया किशोर रहाटकर। ये है नौवीं अध्यक्ष और ये रेखा शर्मा का स्थान इन्होंने लिया है, वर्तमान जो राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष थी। ठीक है, करंट का महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, फिर से मिला। अमेरिका की ग्लोबल फाइनेंस पत्रिका ने किस बैंक को भारत का सर्वश्रेष्ठ बैंक घोषित किया है? इसका आंसर है एसबीआई। एसबीआई के वर्तमान चेयरमैन है अभी सी एस सेठी। ठीक है, चलिए टाटा ट्रस्ट कंपनी के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए? तो नोवल टाटा। ये आपको काफी मामला सुर्खियों में था इस बीच, ये पता चल गया होगा। और ला-, ये है लास्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड से है, केदार सिंह पर्यावरण पुरस्कार 2023। चूंकि उत्तराखंड की वीडियो हम पहले बना चुके हैं, इसलिए एक क्वेश्चन यहाँ आपके नाम फिर से किन्हें प्रदान किया गया है? तो इसका है संकल्प तरु, 2022 में इसकी स्थापना हुई थी। अपूर्व भंडारी उसके अध्यक्ष या उसके संस्थापक, लोक विकास भारती और बिहारी लाल, ठीक है, उनकी संस्था। तो ये था आज का topic complete current affair October 2024। आज की क्लास यहीं पर समाप्त हुई है। दीपावली की शुभकामनाएं आप सभी को। धन्यवाद। जय हिंद, जय उत्तराखंड।